Hello friends, welcome back to my channel Mother's Life Vlogs. Friends, सबसे पहले तो आप सभी को बहुत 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 थैंक यू। आप सभी ने मेरे लास्ट वाले वीडियो को जो मैंने बनाया था pregnancy exercises for normal delivery, आप सभी ने उसको बहुत प्यार दिया। और कुछ व्यूअर्स ने मुझे कमेंट में बॉक्स में लिख के बताया कि उन्हें leg swelling की प्रॉब्लम आ रही है ड्यूरिंग pregnancy, इस वजह से वो एक्सरसाइजेज नहीं कर पा रही हैं। तो वो मुझसे सोल्यूशन मांग रही थी कि लाइक कैसे वो एक्सरसाइजेस कर सकती हैं, क्योंकि उन्हें काफ़ी पेन होता है जब वो एक्सरसाइजेस करती हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि क्यों ना एक अच्छा सा डिटेल में वीडियो बना दूं leg swelling के ऊपर, जिससे कि आप सभी को भी हेल्प मिल जाए अगर आपको भी pregnancy के दौरान leg swelling की प्रॉब्लम आ रही है। फ्रेंड्स, मेरा नाइन्थ मंथ चल रहा है और अभी तक मुझे leg swelling की प्रॉब्लम नहीं आई है, बट क्योंकि आप लोग मुझसे पूछ रहे थे तो मैंने इस पर काफ़ी रिसर्च की और मेरे घर में जितने भी बड़े लोग हैं जिनसे उनसे मैंने पूछा कि अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है तो हमें क्या करना चाहिए। तो और उन सबसे सारे कंसल्टेशंस के बाद और काफ़ी रिसर्च के बाद मैंने ये वीडियो बनाया है। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि leg swelling की प्रॉब्लम हमें pregnancy के दौरान आती ही क्यों है। फ्रेंड्स, अगर बात करें फर्स्ट ट्राइमेस्टर की, अगर आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर से ही leg swelling की प्रॉब्लम आ रही है तो फ्रेंड्स उसका रीज़न होता है कि हम जब प्रेग्नेंट होती हैं तो जो एक हार्मोन रिलीज़ होता है, आप सभी को पता होगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन, जो कि ड्यूरिंग pregnancy ये काफ़ी हाई मात्रा में रिलीज़ होता है हमारी बॉडी में, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में स्वेलिंग आ जाती है। बात करें सेकेंड ट्राइमेस्टर की, तो जैसे जैसे हमारा बच्चा ग्रो करता है हमारे यूट्रस में, तो काफ़ी बना उसे ब्लड फ्लो की रिक्वायरमेंट पड़ती है जो कि माँ के थ्रू ही उस तक पहुँचती है। इस वजह से भी leg swelling की प्रॉब्लम आती है। और बात करें थर्ड ट्राइमेस्टर की, अगर आपको थर्ड ट्राइमेस्टर में leg swelling की प्रॉब्लम आ रही है तो फ्रेंड्स इसका रीज़न होता है कि फीटस इतना ग्रो हो चुका होता है कि हमारा यूट्रस का साइज़ भी उसी अकॉर्डिंग से एडजस्ट होता है और काफ़ी बड़ा हो जाता है, तो सारा प्रेशर हमारे पैरों पे नीचे वाले पार्ट पे पुट करते हैं, इस वजह से भी leg swelling हो जाती है। इनके अलावा अगर बात करें कुछ और रीजंस की, तो फ्रेंड्स एक रीज़न होता है हाइपोथायराइड। अगर आपको pregnancy के दौरान थायराइड की प्रॉब्लम है तो भी आपको leg swelling की प्रॉब्लम आ सकती है। फ्रेंड्स, इसके अलावा आपके डॉक्टर ने आपको सजेस्ट किया होगा कि आपको डेली तीन से चार लीटर पानी पीना ही पीना है, तो इस वजह से हमारी बॉडी में जो होता है पानी की मात्रा काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है ड्यूरिंग pregnancy. तो इस वजह से क्या होता है कि जो जो भी हम पानी पीती हैं उसका जो कुछ पार्ट होता है वो हमारी जो सेल्स होते हैं या फिर हमारे जो मसल्स होते हैं उनमें चले जाते हैं। कुछ जो अमाउंट होता है वाटर का वो ब्लड को बच्चे तक पहुंचाने के लिए काम आता है और कुछ जो पानी हो का अमाउंट होता है वो बच्चे तक ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम करता है।
फ्रेंड्स, उसके अलावा जो बचा हुआ पानी होता है वो हमारे जो पैरों में होता है वो वहाँ पे स्टोर हो जाता है, क्योंकि अच्छा ब्लड फ्लो होने के लिए बॉडी में जितना भी पानी स्टोर हो रहा है वो हमारे हार्ट से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। तो जो हमारा लेग्स वाला हिस्सा होता है वो सबसे दूर होता है हमारे हार्ट से, इस वजह से सारा जो वाटर है वो वहाँ पे स्टोर हो जाता है, क्योंकि वैसे भी यूट्रस सारा प्रेशर हमारे पैरों पे ही डालती है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ रीजंस हो गए जिसकी वजह से हमें लेग स्वेलिंग की प्रॉब्लम आती है। फ्रेंड्स, अब अगर बात करें कि ना क्या करने से हमें लेग स्वेलिंग से आराम मिलेगा, तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सारी चीज़ें आपको घर पे ही मिल जाएंगी, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहला काम जो आपको करना है वो आपको डेली जो आपका जो क्वांटिटी है तीन से चार लीटर पानी पीने का, उसे बिल्कुल भी कम नहीं करना है। अब आप यहाँ पर सोचेंगे कि ऑलरेडी लेग स्वेलिंग की प्रॉब्लम है तो हम इतना पानी क्यों पिएं। फ्रेंड्स, इससे होता ये है कि आपके बॉडी के अंदर जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है वो यूरिन के थ्रू निकल जाता है, इसलिए आप जितना पानी पियेंगे उतना बेटर है। दूसरा तरीका ये है कि आप शाम के टाइम पे आप थोड़ा सा बैठिए और थोड़ा सा एक बकेट में गर्म पानी लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक मिलाइए और इतना पानी लीजिए कि आपके जो पैर हैं उसमें डिप हो जाएं। उसके बाद आप अपने दोनों पैरों को डिप करके उसमें आराम से 15 टू 20 मिनट्स का रेस्ट लीजिए। फ्रेंड्स, इससे आपके पैरों को काफ़ी रिलीफ मिलेगा। बात करें तीसरे तरीके की, तो आपको ज़्यादा एक ही पोजीशन में खड़े नहीं रहना है, एक ही पोजीशन में बैठना नहीं है। आप ज़्यादा देर तक खड़े रहेंगे तो आपका जो सारा बॉडी का प्रेशर है वो आपके पैरों पर पड़ेगा, जिससे आपकी स्वेलिंग और भी बढ़ सकती है। इसलिए आप टाइम टू टाइम अपनी पोजीशन को चेंज करते रहें, एक ही जगह ज़्यादा देर तक खड़े ना रहें, एक ही जगह ज़्यादा देर तक बैठे भी ना। ऐसा करने से आपके जो बॉडी में ब्लड फ्लो है वो अच्छे से बना रहेगा और आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा लेग स्वेलिंग में। फ्रेंड्स, अगर बात करें चौथे तरीके की, तो आपको क्या करना है, जब आप सोती हैं तो आपके जो लेग्स हैं उसके नीचे आपको एक पिलो रखना है और आपके जो लेग्स की जो हाइट है वो इतनी मेंटेन करनी है कि आपके जो हार्ट है उससे थोड़ा ऊपर रहे। इससे क्या होगा कि बहुत अच्छे से ब्लड फ्लो बना रहेगा आपकी बॉडी में और आपको काफ़ी रिलीफ महसूस होगा। फ्रेंड्स, पांचवा तरीका है खाने पीने से रिलेटेड। आप जो भी खाना खा रही हैं कोशिश कीजिए कि ऐसा खाना खाएं जिसमें पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा हो, जैसे कि आपका बनाना हो गया, आपका कीवी हो गया, आपका कोकोनट वाटर हो गया। और, और आपको ऐसी चीज़ें कम खानी है जिसमें नमक की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसमें सोडियम की मात्रा ज़्यादा होती है। इसलिए आप जब भी खाना बनाती हैं तो बाकी दिनों के कंपैरिजन में आप अपने खाने में थोड़ा सा नमक कम डालें, या फिर कोशिश कीजिए कि जो मार्केट में आयोडाइज्ड सॉल्ट आता है उसको ना यूज़ करके आप सेंधा नमक यूज़ कीजिए, वो आपको काफ़ी बेनिफिट करेगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा आपको रेगुलर वॉक पे जाना है। लॉन्ग वॉक्स पे मत जाइए, बट आप एटलीस्ट 15 टू 20 मिनट्स मॉर्निंग में और 15 टू 20 मिनट्स इवनिंग में जा सकती हैं। इससे भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा आपके लेग स्वेलिंग में, क्योंकि एक ही जगह बैठने से हमारा जो बॉडी में ब्लड फ्लो होता है वो रुक जाता है और इस वजह से स्वेलिंग बढ़ जाती है और हमें काफ़ी पेनफुल होता है। इसके अलावा कुछ एक्सरसाइजेज हैं लेग स्वेलिंग से रिलेटेड, वो, वो मैं आपको अभी करके दिखा देती हूँ, आपको उससे भी काफ़ी रिलीफ मिलेगा।
फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकती हैं, बिल्कुल इसी तरीके से आपको अपने पैरों की एक्सरसाइज करनी है। थोड़ा आगे की तरफ फिर पीछे की तरफ, इस तरीके से आप कम से कम तीन से चार मिनट डेली कीजिए, आपको काफ़ी आराम मिलेगा। और दूसरी एक्सरसाइज इस तरीके से आपको क्लॉकवाइज अपने पैरों को घुमाना है कुछ टाइम तक, और फिर कुछ टाइम तक आपको एंटी क्लॉकवाइज अपने पाँव को घुमाना है, बिल्कुल इस तरीके से। ये भी आप कम से कम चार से पाँच मिनट तक कीजिए डेली, आपको अच्छा लगेगा। और बीच बीच में इस तरीके से थोड़ा सा अपने पैरों को रिलैक्स दीजिए और फिर सेम एक्सरसाइज को रिपीट कीजिए।
फ्रेंड्स, इसके अलावा आप जो है अपना बीपी जो है, ब्लड प्रेशर, उसे मॉनिटर करते रहें टाइम टू टाइम। उसके अलावा आप अपना थायराइड प्रोफाइल कराते रहें टाइम टू टाइम, क्योंकि हो सकता है मे बी थायराइड की वजह से भी आपका लेग स्वेलिंग का प्रॉब्लम आ रहा हो। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें टाइम टू टाइम। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अच्छे से खाएं और अपनी प्रेग्नेंसी को एंजॉय करें। See you friends, take care, bye bye.